कौन है महेश्वर पेरी जो विवेक बिंद्रा को कर रहे हैं चैलेंज? तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या है ये पूरा मामला। दरअसल सोशल मीडिया पर दो मशहूर मोटिवेशनल स्पीकर और यूट्यूबर की लड़ाई चल रही है। मोटिवेशनल स्पीकर संदीप माहेश्वरी ने एंटरप्रेन्योर विवेक बिंद्रा पर घोटाले का आरोप लगाया है। दूसरी तरफ विवेक बिंद्रा की तरफ से इसका पलटवार वाला वीडियो भी आया है। इस बीच विवेक बिंद्रा के खिलाफ अब करियर 360 के फाउंडर महेश्वर पेरी सामने आ गए हैं। महेश्वर पेरी ने विवेक बिंद्रा के खिलाफ संदीप माहेश्वरी के घोटाले के दावों पर अपनी बात रखी है। पेरी का कहना है कि इस पूरे मामले पर उनकी नज़र 10 दिन में एमबीए कोर्स के जरिए गई। पेरी ने इस कोर्स को पूरी तरह से गैरकानूनी बताया है। ऐसे में बिंद्रा से जुड़े जब 10 दिन के एमबीए कोर्स पर नजर गई तो उन्होंने इसके बारे में रिसर्च की। एजुकेशन प्लेटफॉर्म से जुड़े होने के नाते महेश्वर ने विवेक बिंद्रा की कंपनी की वेबसाइट पर जाकर बैलेंस शीट डाउनलोड कर डेटा को चेक किया। बैलेंस शीट का डेटा देखते ही महेश्वर पेरी का सिर ही घूम गया। एक साल में एक सौ बहत्तर करोड़ का रेवेन्यू था, दो साल में 308 करोड़ का रेवेन्यू था, इसमें 225 करोड़ फ्रेंचाइजी फीस भी थी। इसका कनेक्शन multi level marketing से था और इसके बाद उन्होंने विवेक बिंद्रा के डॉक्टरेट के बारे में भी रिसर्च किया। इसके बाद उन्होंने विवेक बिंद्रा के हर महीने एक लाख से 20 लाख तक के दावे वाले वीडियो को भी देखा। महेश्वर पेरी का कहना है कि यदि वो इतने करोड़ रुपए कमा रहे हैं तो अपने कर्मचारियों को इतनी कम सैलरी क्यों देते हैं? ऐसे में इतना तो तय है कि इसमें कुछ तो गड़बड़ है। महेश्वर पेरी का दावा है कि विवेक बिंद्रा ने लाखों बच्चों के साथ चीटिंग की है। बता दें कि महेश्वर पेरी वो शख्स हैं जिन्होंने दो दशक पहले आईआईपीएम और अरिंदम चौधरी के कथित धोखाधड़ी को दुनिया के सामने रखा था। उन्होंने आईआईपीएम बिजनेस स्कूल की रैंकिंग में डेटा में और प्लेसमेंट रिकॉर्ड में गड़बड़ी का खुलासा किया था। इसके बाद आईआईपीएम कॉलेज को बिजनेस स्कूल रैंकिंग में शामिल करने को लेकर ब्लैकलिस्ट कर दिया गया था। 2005 में आउटलुक मैगजीन ने आईआईपीएम का सर्वे से बाहर कर दिया था। 2008 में पेरी ने आउटलुक में एक कॉलम लिखा था। इस कॉलम में बताया गया था कि कैसे शिक्षा का व्यवसाय छात्रों के लिए जहरीला होता जा रहा है। बिजनेस कॉलेज गलत डेटा रख रहे हैं, साथ ही फर्जी विदेशी गठजोड़ कर रहे हैं। उन्होंने आईआईपीएम का भी जिक्र किया था। इस आर्टिकल के बाद उन्होंने एक और कॉलम लिखा। पेरी के अनुसार समस्या केवल एक संस्थान तक ही सीमित नहीं थी, इसलिए उन्होंने निर्णय लिया कि वो किसी भी एक संस्थान के खिलाफ नहीं लिखेंगे। कॉलम प्रकाशित होने के बाद 11 से 12 संस्थानों ने फोन कर इस पर अपना विरोध दर्ज कराया था। इसके बाद आईआईपीएम के साथ छह साल लंबी कानूनी लड़ाई चढ़ी। आखिरकार आईआईपीएम के अरिंदम चौधरी ने साल 2014 में अपने केस वापस ले लिए। विभिन्न अदालतों के अपने विरोध में फैसलों के बाद साल 2015 में आईआईपीएम के सभी कैंपस को बंद करने का फैसला लिया था। तो ऐसे में अब एक बार फिर से महेश्वर पेरी एक्टिव हो गए हैं और विवेक बिंद्रा की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, क्योंकि संदीप माहेश्वरी के बाद अब विवेक बिंद्रा के खिलाफ महेश्वर पेरी भी खड़े हो गए हैं।